ओह my goodness दोस्तों, मैं बहुत खुश हूँ भाई, लिटरली गाइस मैं बहुत खुश हूँ। ट्रेलर देखने के बाद नहीं भाई साहब, ट्रेलर आने की खुशी में। हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका, स्वागत है आपका अजय देवगन साहब की मैदान मूवी के ऑफिशियल ट्रेलर रिव्यू के एपिसोड में। देखो भाई, फाइनली दोस्तों ये मूवी आ रही है। सबसे बड़ी खुशी तो यही है कि मूवी आ रही है। अभी मूवी कैसी होगी वो तो जब पूरा फिल्म देखेंगे तब पता चलेगा, लेकिन भाई ट्रेलर पता आ चुका है और ट्रेलर बता देता है कि मूवी का क्या भाई ट्रीटमेंट है, मतलब गाइस कैसी होगी मूवी। हालांकि दोस्तों इसके जो टीज़र है उसने रोंगटे खड़े कर दिए थे भाई साहब, बहुत ज़्यादा गाइस क्यूरियोसिटी एक्साइटमेंट बढ़ा दिया था। तो गाइस यहाँ पे क्या इसका ट्रेलर उस एक्साइटमेंट को और नेक्स्ट लेवल में लेके जाता है। और बीच में दोस्तों एक बंदे का कुछ रिव्यूज़ आया था कि मूवी बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है और इसमें अजय देवगन का जो काम है इसको देखते हुए इनको नेशनल अवार्ड मिलना चाहिए। तो गाइस ट्रेलर में हमें कितना गाइस लगता है कि वो बातें सच थी, देखेंगे। हालांकि थोड़ा इंतज़ार करवाया इन लोगों ने, तीन बजे का टाइम देके चार बजे ट्रेलर आया। अब ये वीडियो आपको कब तक मिलेगा भाई ये मैं कुछ नहीं कह सकता, लेकिन लाइक और सब्सक्राइब करो ताकि आपको और अपडेट्स मिलते रहें सही टाइम पे। तो करते हैं अपने इस वीडियो को शुरू, let's start. दोस्तों यहाँ पे मैं इस मूवी के बारे में कुछ भी बोलूँ उससे पहले मैं इस जेनर के बारे में गाइस कुछ बातें बोलना चाहता हूँ। फुटबॉल टाइप की मूवीज़, यानी कि गाइस यहाँ पे लाइक गोल्ड मूवी आई थी अक्षय कुमार की, आपको याद होगा, इवन दे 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 गोल, दे दनादन गोल ऐसे करके कुछ था। हाँ, तो कहीं ना कहीं दोस्तों आप लोग कह सकते हो कि आ, उतना ज़्यादा गाइस कह सकते हैं कि यार मूवी चली नहीं है भाई फुटबॉल की, थोड़ा गाइस एवरेज या हिट तक गाइस चलता है, मतलब ऐसा कोई एक्स्ट्रा वैगन्जा टाइप का दोस्तों रिस्पांस नहीं मिला जैसे कि क्रिकेट को मिलता है, क्योंकि इंडिया में क्रिकेट के दीवाने बहुत हैं, भर भर के हैं, तो गाइस लोग इंटरेस्ट दिखाते हैं। लेकिन यकीन मानना गाइस, फुटबॉल को जितना देखा और खेला जाता है दुनिया में, क्रिकेट भी उतना नहीं है, मतलब क्रिकेट भी पीछे है भाई। फुटबॉल, फीफा वर्ल्ड कप आप लोग सुन देखते हो ना कि गाइस कितना क्रेज़ रहता है। और गाइस अगर हम लोग स्पोर्ट पर्सन की बात करते हैं, सबसे ज़्यादा फेमस कौन कौन है, तो मेसी, रोनाल्डो, ये सब तो गाइस फेमस है। तो कहीं ना कहीं किसी भी गाइस लोग इंसान को, किसी देश को आगे बढ़ा सकता है भाई ये खेल, तो इसको अप्रिशिएशन मिलना चाहिए। और इसी के लिए गाइस मुझे लगता है कि इस मूवी को लोगों को देखना चाहिए। अभी गाइस यहाँ पे अगर हम लोग ट्रेलर की बात करें, मुझे कैसा ट्रेलर लगा, क्या टीज़र से अच्छा है, उन्नीस है या बीस है? तो गाइस देखो यहाँ पे शुरुआत में जो एक डायलॉग आता है जो गाइस कह सकते हैं कि यार मतलब गाइस दिल पे लगता है सीधा, मतलब अभी का डायलॉग नहीं है, अभी तो भाई हमें सब जानते हैं, लेकिन ये उन्नीस सौ बावन की बात है या फिर उससे पहले की। अजय देवगन डायलॉग मारते हैं, ना हम सबसे बड़े देश हैं ना सबसे अमीर, हमें दुनिया में कोई नहीं जानता, लेकिन फुटबॉल एक ऐसा गेम है जिससे हमें पहचान, शोहरत और सब कुछ मिल सकता है। और यहाँ पे ये गाइज कह सकते हैं कि दिलवाने आए हैं अजय देवगन, यानी कि एस ए रहीम, शहीद अब्दुल रहीम नाम है दोस्तों, इसका किरदार निभा रहे हैं, जो कि गाइज रियल गाइज एक मतलब आप लोग कह सकते हो कि फुटबॉल कोच थे इंडिया के, जिन्होंने उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ साठ के बीच में मतलब बहुत मतलब गाइज इंडिया का लेवल ऊंचा कर दिया था, बहुत नेक्स्ट लेवल में गाइज चले गए थे। हालांकि अभी हमारा गाइस कह सकते हैं कि मामला काफ़ी डाउन है, अभी बीच में कुछ फुटबॉल गाइस हुआ था बाहर और हम लोग निकल गए थे। और कहीं ना कहीं दोस्तों कह सकते हैं कि फुटबॉल को इंडिया के अंदर पॉपुलर होना चाहिए, इससे बहुत गाइस बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, बहुत ज़्यादा। क्योंकि मुझे एक बात बताओ, अर्जेंटीना हो गया, इवन और भी गाइस छोटी कंट्रीज़ जो कि मतलब किसी मामले में गाइस आगे नहीं है, इतना सा इतनी सी कंट्री है, लेकिन देखो भाई उनके प्लेयर्स ने कैसा उनके देश का नाम रोशन किया। तो गाइस यहाँ पे इंडिया का भी ऐसा हो सकता है, इवन होने वाला था उन्नीस सौ बावन उन्नीस सौ बासठ के बीच में, जो कि गाइज़ इनके यानी कि अजय देवगन जिन्होंने जिनका किरदार निभाया है सैयद अब्दुल रहीम, गाइज़ वो किस तरीके का गाइस पर्सनैलिटी थे, उन्होंने गाइस कैसे फुटबॉल को मतलब इंडिया में दोस्तों पॉपुलर कर दिया। इवन गाइस यहाँ पे उन्होंने कैसे प्लेयर को गाइस चुना, मतलब आप लोग कह सकते हो कि इस, स्लम से लेके आ रहे हैं यहाँ पे प्लेयर को नेशनल टीम में खिला रहे हैं, उसको ट्रेन कर रहे हैं। और भाई अजय देवगन का गाइस वो जो फुटबॉल जो घूमने वाला गाइस वो स्ट्रेटजी है, मुझे एक बात बताओ, क्या हकीकत में गाइस क्या फुटबॉल को कोई ऐसे घुमा सकता है? मुझे आप लोग एक बार कमेंट बॉक्स में बताना, क्या ऐसा हुआ है, क्या किसी मैच में रोनाल्डो वगैरह ने क्या किया है? क्योंकि गाइज़ ये आ, मतलब बहुत जादू टाइप का गाइज़ कुछ लगता है। तो कहीं ना कहीं आप लोग कह सकते हो कि गाइज़ मज़ा आएगा, इस मूवी को देखने में मज़ा आएगा। हालांकि देखो भाई जो नॉर्मल ऑडियंस है उनको फुटबॉल के बारे में कुछ ज़्यादा पता नहीं है, तो जिसके वजह से गाइज़ ये मूवी मात खा सकती है, क्योंकि फुटबॉल इतना गाइज़ पॉपुलर नहीं है। लेकिन मैं उम्मीद करूंगा कि लोग इसको एक बार थिएटर में जाने के बाद मतलब जाएं, एक बार पहुंच तो जाओ भाई साहब, क्योंकि गाइज़ यहाँ पे ट्रेलर मुझे लग रहा है कि गाइज़ काफ़ी इंप्रेसिव है। यहाँ पे इवन यहाँ पे अजय देवगन के डायलॉग, इवन दोस्तों वो अपने प्लेयर को जिस तरीके से गाइज़ मोटिवेट कर रहे हैं, जैसे कि चक दे इंडिया में गाइज़ शाहरुख खान का वो आइकॉनिक डायलॉग डायलॉग सत्तर घंटे, ये सत्तर घंटे, तो गाइज़ आप लोग कह सकते हो कि सत्तर मिनट, माफ़ करना मैं तो यहाँ पे कंफ्यूज खुद ही हो गया, सत्तर मिनट ये आपके जीवन के सबसे बेहतरीन सत्तर मिनट होने चाहिए। तो गाइस यहाँ पे इस तरीके का एक उनका स्पीच है जो कि मुझे लगता है कि आइकॉनिक हो सकता है। लेकिन गाइस यहाँ पे अगर आप लोग मेरे से ये पूछो कि क्या टीज़र से बेहतर है ट्रेलर, तो गाइस देखो यहाँ पे टीज़र ने रोंगटे खड़े कर दिए, गूज़बम्प ओवरलोडेड। लेकिन यहाँ पे ट्रेलर दोस्तों देखो है तो इंप्रेसिव, सब कुछ सही है, लेकिन थोड़ा गाइस जो एक्सपेक्टेशन है उससे ऊपर नहीं जा पाई, थोड़ा सा मामला नीचे ही रहा है, थोड़ा सा गाइस और कुछ होना चाहिए था। लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि दोस्तों यहाँ पे अजय देवगन का जो स्पेशली दोस्तों किरदार है वो इस मूवी की जान है। इसमें और कोई ऐसा कोई बहुत बड़ा स्टार आपको देखने को नहीं मिलेगा। हाँ, प्रिया मणि दोस्तों आपको देखने को मिलेगी, जो कि अजय देवगन की दोस्तों वाइफ बनी है।
तो उनका किरदार ठीक लग रहा है, लेकिन थोड़ा कम ही रोल उनका ट्रेलर में देखने को मिल रहा है। इवन दोस्तों आपको गजराज राव का भी रोल काफ़ी अच्छा लग सकता है। मेरे ख्याल से वो शायद सेलेक्टर या फिर कुछ गाइज गवर्नमेंट के ही गाइज कोई ऑफिसर वगैरह कुछ होंगे, लेकिन कह सकते हैं कि दोस्तों अच्छे लग रहे हैं। लेकिन मुझे एक चीज़ ने गाइज इंप्रेस किया गाइज, वो, वो जो गाइज गाना था टीम इंडिया, टीम इंडिया, वो वाला गाइज आप लोग सॉन्ग सुनना अच्छा लगेगा आपको। इवन गाइज यहाँ पे अगर हम लोग सिनेमाटोग्राफी देखें, जो गाइज बैकग्राउंड है वो देखें, यानी कि नाइन्टीज़ का जो गाइज वक्त है उसको काफ़ी अच्छे से पूरा पिरोया गया है। नाइन्टीज़ भी क्यों कह रहा हूँ, उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ साठ के बीच का दोस्तों जो सीन सिनारियो था वैसा पूरा गाइज दिखाने की कोशिश की गई है। यानी कि यहाँ पे जो गाइज मूवी का जो गाइज यहाँ पे लेवल है काफ़ी अच्छा है। एक सिनेमेटिक एक्सपीरियंस दोस्तों आपको ये मूवी ज़रूर देगा थिएटर में। आ, तो कुल मिला के मुझे लगता है कि दोस्तों यहाँ पे ये जो मूवी है ये धमाका कर सकती है, लेकिन बस शर्त यही है कि मूवी इंगेजिंग हो और कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ मूवी का हाल दे दनादन गोल या फिर गोल्ड जैसा ना हो जाए, जो कि गाइज एक मतलब सिर्फ हिट रह के रह गई। इनको थोड़ा सा इससे ऊपर करना चाहिए। अब इसके लिए गाइज यहाँ पे अजय देवगन क्या करेंगे, मेकर्स क्या करेंगे, क्या थिएटर तक यहाँ पे लोग पहुँचेंगे। मैं ये चाहता हूँ कि फुटबॉल को भी गाइज कह सकते हैं कि इंडिया के अंदर लोग देखें और ये भी और पॉपुलर हो, क्योंकि अगर हम हम लोग ही देखेंगे तभी तो गाइज यहाँ पे लोग और निकलेंगे और बच्चे खेलेंगे। लेकिन गाइज यहाँ पे सैयद अब्दुल रहीम की कहानी काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, जिसको अजय देवगन ने गाइज बहुत ज़्यादा शिद्दत से दोस्तों किया है। और उनके गाइज अगर आप लोग डायलॉग्स देखो बहुत ज़बरदस्त लग रहे हैं, उनका पहनावा देखो। इवन दोस्तों मुझे कई बार ऐसा झलक लगा है कि शायद वो जो गाइज लेजेंड ऑफ भगत सिंह उनकी मूवी थी वैसा कुछ गाइज लग रहा था अजय देवगन गाइज। थोड़ा सा गाइज यहाँ पे मामला थोड़ा सा पुराना टाइप का लग रहा है, और हो भी क्यों ना, क्योंकि ये मूवी चार पाँच साल से रिलीज़ होने को बेताब थी और अभी जाके गाइज का ट्रेलर आया है। इसलिए मैं खुश हूँ कि मूवी फाइनली अब रिलीज़ हो जाएगी, क्योंकि ट्रेलर के बाद गाइज किसी मूवी को रोक नहीं सकता कोई। टीजर आने के बाद मूवी को पोस्टपोन किया जा सकता है, लेकिन ट्रेलर आने के बाद बिल्कुल नहीं। क्या कहना है आपका इस ट्रेलर के बारे में? ट्रेलर मुझे अच्छा, अच्छा लगा है, पसंद आया है। आपका क्या कहना है बताओ। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।